द्वितीय वर्ष भूगोल के विद्यार्थियों के लिए मानव भूगोल आज हम पढ़ने जा रहे हैं। इसमें भारत की जनजातियाँ और पहले की कक्षाओं में हमने जनजातियों के बारे में पढ़ा है। आज जिस जनजाति की चर्चा हम करने जा रहे हैं, जिस पर बातचीत करने जा रहे हैं, जिसको हम पढ़ेंगे आज, वो है संथाल। संथाल, इसका निवास क्षेत्र पहले जान लेते हैं, कहाँ पर ये लोग रहते हैं। तो देखिए, सबसे बड़ी जो जाति हमने पहले बताई जनजाति, वो गोंड है। इसके बाद दूसरे नंबर पर संथाल जनजाति आती है। आबादी के लिहाज से देखें तो 50 लाख से ज़्यादा इसकी आबादी है और ये बिहार और झारखंड और ख़ास तौर से देखें तो छोटा नागपुर के पठार, वहाँ पर एक देखिए एक ज़िला भी है संथाल परगना, रांची, पालामऊ, हजारीबाग और इसके बाद उत्तरी बंगाल में उड़ीसा के कटक के आसपास में ये लोग रहते हैं। ये जो इलाका है इसकी जलवायु उष्णकटिबंधीय है, मानसूनी है, वनस्पति सघन है। गर्मियों में दिन का तापमान 40 डिग्री से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहता है। बारिश जो है वो 160 सेंटीमीटर से 180 सेंटीमीटर तक हो जाती है, यानी कि अच्छी बारिश होती है। इतनी बारिश होना यानी अच्छी बारिश होती है, खूब बारिश वाला इलाका है इसका मतलब ये। सर्दियों में 10 सेंटीमीटर बरसात हो जाती है, ये भी अच्छी है। ये लोग पहाड़ी और वन क्षेत्रों में रहना पसंद करते हैं और हालांकि वर्तमान में तो ये मैदानी भागों में भी रहने लगे हैं, स्थायी निवास भी इन्होंने बना लिए हैं और यहाँ तक कि खेती बाड़ी भी करने लग गए हैं। इनके जो आवास हैं वे हालांकि कच्चे होते हैं लेकिन साफ सुथरे होते हैं, उसमें आपको गंदगी नहीं मिलेगी। अब इनकी समाज व्यवस्था देखें, संस्कृति देखें तो इस जनजाति के लोगों में जो सामाजिक संगठन है वो विकसित है और एक प्रणाली है जिस पर यह आधारित है, वो है परहा।
अब हर गांव में एक मुखिया होता है जो गांव की सीमा में रहने वाले सभी जो भी वंश वहाँ हैं उस पर अधिकार रखता है। ये सभी लोग अनेक गोत्र समूहों में बंटे हुए होते हैं। ये लोग अपने वंश और गोत्र के भीतर विवाह नहीं करते, लेकिन माँ के गोत्र वंश में विवाह किया जा सकता है। ग्राम व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए परंपरागत रूप से एक प्रशासनिक व्यवस्था है। हर गांव में एक मुखिया होता है जिसका नाम होता है मांझी, और ये वंशानुगत होता है। इसका मतलब मांझी के मरने के बाद उसका बेटा मांझी बन जाएगा। अब इनकी पंचायत के बारे में जानते हैं। तो इनकी जो पंचायत है उसमें पांच स्तंभ है भाई। एक तो है मांझी, एक है पारानिक, फिर एक है जोग मांझी, एक है जोग पारानिक और गोडेत। अब इन पांचों को लेके संथालों में पंचायत को मोड़े होड़ यानी पांच आदमी कहने की परंपरा चली हुई है। मांझी संथाल गांव का प्रधान होता है। वह अपनी पंचायत का सभापति होता है और गांव वालों का प्रतिनिधि भी होता है। किसी के द्वारा अगर शोषण किया जाए या उत्पीड़न किया जाए, किसी को तंग किया जाए, खास तौर से कोई अनाथ हो, कोई विधवा हो, तो उसकी रक्षा करना उसी का दायित्व होता है, जिम्मेदारी है। पारानिक जो है वो उप प्रधान होता है। जोग मांझी गांव के युवक युवतियों की गतिविधियों पर नज़र रखता है ताकि वर्ण संकर पैदा न हो जाए।
जोग पारानिक जो है वो जोग माझी को मदद देता रहता है। और अब बचता है गोड़ेत। तो गोड़ेत जो है मांझी का संदेश वाहक होता है। गांव वालों को किसी बात की सूचना देनी हो, उनसे बिहरी उगाहनी हो, तो ये गोड़ेत का ही काम है। संथालों में सेंद्रावेसी अर्थात शिकार परिषद भी होती हैं। इनका जो प्रधान है उसको दिहरी कहा जाता है। इसको हाई कोर्ट भी कह सकते हो आप। इसका कारण है कि मांझियों और पारानिकों के निर्णयों की जो अपील है वो आप दिहरी में कर सकते हैं। संथालों में जो विवाह है वो बापला नाम से जाना जाता है। अपने ही वंश में विवाह इन लोगों में निषेध है और दूसरा कोई वंश हो उसमें ये विवाह कर सकते हैं। ये बहुत पुरानी इनमें रीति है। तीन पीढ़ियों के बाद आपस में विवाह किया जा सकता है, लेकिन कभी-कभी कुछ वंशों में परंपरागत संघर्ष के कारण विवाह को निषिद्ध माना जाता है, यानी मना कर दिया जाता है। अच्छा, विवाह दो तरह से होता है। पहला तो एक विवाह है जिसे रैबर के द्वारा तय करना होता है, ये आजकल काफ़ी ज़्यादा है। इसकी प्रथा जिसमें विवाह बिना रैबर की सहायता के लड़के लड़की के माता-पिता या खुद तय कर लेते हैं। तो शादी तय हो जाने के बाद लड़के का पिता रैबर तथा गांव के कुछ विशिष्ट व्यक्तियों को साथ लेकर लड़की के गांव जाता है। लड़की का पिता अपने गांव के व्यक्तियों के साथ उनकी अगवानी करता है। कन्या को स्वीकार करने के बाद वे लोग भोजन करते हैं और अपने गांव आ जाते हैं। इस तरह लड़के का जो पिता है, रैबर रैबर है, तो अन्य व्यक्तियों के समक्ष विवाह की स्वीकृति दे देता है। अच्छा, इनमें विवाह विच्छेद तथा विधवा पुनर्विवाह का भी चलन है।
वर्तमान में शिक्षा का प्रसार हो गया है इन लोगों में तो अब बाल विवाह इन्होंने बंद कर दिए। काफ़ी हद तक देखा जाए तो ये मुख्य धारा से भी जुड़ गए। संथाल लोग पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं, मृतात्मा की पूजा आराधना करते हैं और हिंदुओं की तरह ही ये दाह संस्कार करते हैं। अवशेषों को नदी में बहाते हैं और ये संथाल लोग दामोदर जो नदी है उसको पवित्र मानते हैं। उत्तराधिकारी के नियम हिंदुओं के समान ही हैं। पिता की मृत्यु पर संपत्ति बेटों में बांटी जाती है। स्त्रियों को चल अचल संपत्ति में कोई अधिकार नहीं होता। संथाल लोग हिंदुओं की तरह पितरों को मानते हैं। प्रत्येक गाँव में मांझी यान होता है। सबसे बड़े त्योहार दिवाली, ये सोहराय कहते हैं, के समय गाय की पूजा करते हैं। माराड़ ठाकुर या चंदो बाबा को ये लोग महान सृष्टिकर्ता मानते हैं। इसके अलावा माराड़ बुरु, मोड़े को, तुरुई को, पंचदेव यानी कि जाहेर एका यानी जोहर देवी, गोसाई एरा यानी भगवती, आतो बोगा यानी ग्राम का देवता, ये सारे इनके देवी देवता हैं। अब संथाल लोग अंधविश्वासों में बहुत विश्वास करते हैं और मृत शरीर को घर से उठाने से पहले घर के सभी दरवाजे खुले रखते हैं, जिससे कि मृतात्मा स्थायी रूप से घर छोड़ के जा सके। धर्म और जादू को भी ये मानते हैं और अपने घरों को, खेतों को, जानवरों को बचाने के लिए लोग कुत्ते भी पालते हैं। पहनावा, अब इनका पहनावा देखते हैं तो स्त्रियाँ जो हैं वे फूलों का हार, पीतल और चांदी के गहने, पीतल के आभूषण, बांका, बटरी और पैरों में चांदी के सकीम, खाका, हाथ में चूड़ियाँ, गले में चांदी का हार। अच्छा, इनकी जो पोशाक है वो सादा है। पुरुष जो है वो कमर में चार पाँच हाथ की धोती या फेंटा कस के रखते हैं और गले में तीन हाथ की तौलिया लपेट के रखते हैं। स्त्रियाँ तीन हाथ का एक कपड़ा कमर में पहनती हैं। संथाल लोग अपने पूर्वजों पर गर्व बहुत करते हैं और पर्वों, उत्सवों, नृत्य, लोकगीतों, किंवदंतियों इनको पैतृक थाती समझते हैं। उन्हें अपने धनुष बाण और बांसुरी से प्रेम है और बांसुरी को लय में बजाते हैं ये लोग। चाहे कितने भी कष्ट आ जाएं, ये उत्सवों के आयोजन पर नृत्य ज़रूर करते हैं और संगीत भी गाते बजाते हैं। त्योहार इनके सामूहिक होते हैं। हर त्योहार के लिए अलग अलग समय निर्धारित है, लेकिन तिथि निर्धारित नहीं होती। हर गांव अपनी सुविधा के अनुसार त्यौहार कभी भी मना सकता है। ये प्रकृति के इलाके में दूर, ये देखिए जंगल में कोलाहल से दूर रहते हैं, गांव बना के रहते हैं और हर गांव अपनी पंचायत के द्वारा शासित होता है। मुखिया हम बता चुके हैं माझी कहलाता है। पंचायत को ये परमेश्वर भी मानते हैं और ये मानते हैं कि यहाँ पर सत्य की ही विजय होगी। प्रकृति के नज़दीक रहने वाले लोग हैं, सादगी इनकी बहुत अच्छी है, अपराध यहाँ बहुत कम होते हैं। संथाल समाज, अब इनके काम देखें तो आर्थिक गतिविधियों में ये खेती करते हैं, मछली पकड़ते हैं, आ, ये सब काम इनके हैं। संथालों में कुल बारह गोत्र हैं। हांसदाक, मुन, किस्कू, हेम्ब्रम, सोरेन, टूडू, बास्के, बेसरा, पौड़िया, चोड़े और बेटिया। स्त्री पुरुष दोनों ही लोग समान रूप से गीत, संगीत और नृत्य में भाग लेते हैं। नृत्य में ये मोर पंख और पुष्पों से अपने को सजाते संवारते भी हैं और वाद्य यंत्र इनके कम है हालांकि, वो घेरा बना के स्त्री पुरुष आपस में नृत्य भी करते हैं। अब देखें इनकी अर्थव्यवस्था तो कृषि कार्य करते हैं मेनली, तो खेती की कमी होती है तो शिकार करके जंगलों में कंदमूल फल एकत्र करके अपना गुजारा चलाते हैं किसी तरह से, और खेती तो इनका परंपरागत व्यवसाय है।
फिर भी ये लोग मछली पाल लेते हैं, भोजन संग्रह के लिए शिकार भी कर लेते हैं। अब आजकल देखने में आया है कि संथाल जनजाति के लोग पशुपालन भी करने लग गए और स्थायी प्रकार की कृषि भी करने लग गए और यानी कि जहाँ पर भूमि उपजाऊ है वहाँ पर ये अपना निवास भी स्थायी बनाने लग गए। और जहाँ जहाँ खनिज पदार्थ मिलते हैं, क्योंकि छोटा नागपुर का पठार है, वो वहाँ पर खूब खनिज पदार्थ मिलते हैं, तो वहाँ लोहा, कोयला आदि ये लोग औद्योगिक कार्यों में लग गए, यानी फैक्ट्रियों में, कारखानों में मजदूर के तौर पर काम भी करने लग गए। जमशेदपुर जैसे बड़े बड़े नगरों में ये लोग सरकारी उद्योगों में, गैर सरकारी उद्योगों में रोजगार करने लग गए। ये खेती बाड़ी में देखें तो इनके चावल क्यारियों में बोते हैं और धान के पौधों को स्थानांतरित करके लगाते हैं ये लोग। ज्वार, बाजरा ये मोटे अनाजों को बिखेर के लगाते हैं। जंगल को काटकर साफ करने वाली जनजातियों में संथाल सबसे अच्छी है। भूमि को साफ करके ये लोग बस भी गए हैं बहुत जगहों पर। ये लोग सिंचाई के ऊपर कम ध्यान देते हैं, खाद में, खाद के बारे में, फसलों का हेर फेर करने में इनका ज़्यादा ध्यान नहीं है। अब भोजन देखा जाए तो ये शाकाहारी भोजन करते हैं। हिंदू धर्म को इन्होंने अपना लिया है और भात खाते हैं, जंगली कंद मूल फल पत्ते और गाय पालते हैं। दूध दुहना पहले ये जानते नहीं थे, लेकिन अब दूध निकालने लग गए हैं। अब इनके सामाजिक जीवन में देखें बहुत बदलाव आ गया है। उन्नीस सौ छप्पन में मार्टिन ओरेन ने अपनी किताब दी संथाल में लिखा है कि ये लोग अब स्थायी कृषक बन गए हैं। हालांकि इनके शोषक जो हैं महाजन, सेठ, साहूकार, ठेकेदार, इनका विरोध भी ये लोग करते हैं। अब देखिए यातायात आवागमन के साधन यहाँ आ गए, बाजार भी फैल गया, जनसंख्या बढ़ी, तो हिंदू जनसंख्या ने छोटा नागपुर की तरफ भी जाने लग गए और नतीजा ये हुआ कि परिवर्तन की प्रक्रिया काफ़ी आगे बढ़ भी गई।
शिक्षा का प्रसार हुआ है संथालों में। पहले तो ये लोग अपनी गुजर बसर करने में ही सारा समय इनका बीत जाता था। अब चूँकि भरण पोषण करने की बहुत ज़्यादा इनको चिंता नहीं रही, क्योंकि पहले बात हो चुकी है कि ये उद्योग धंधों में, कारखानों, फैक्ट्रियों में भी मजदूरी करने लग गए और खेती भी स्थायी तौर पर करने लग गए हैं। इसका नतीजा ये हुआ कि अब इनको पढ़ाई लिखाई में भी रुचि हुई है। पहले पढ़ते नहीं थे, लेकिन अब पढ़ाई पर ध्यान दिया जा रहा है। शिक्षा का इन लोगों में प्रसार हो रहा है। संथाल गांव में उनके निकट संबंधियों में जो अपने बच्चे हैं, उन बच्चों को पढ़ाई लिखाई के लिए शहरों में भी ये लोग भेजने लग गए हैं। धीरे धीरे गांव के इलाकों में भी स्कूल खुल रहे हैं, तो शिक्षा का प्रसार हो रहा है और इसके चलते संथालों को अपने ही गांव में बच्चों को पढ़ाने का अच्छा मौका दिया जा रहा है और संथाल भी आगे बढ़ चढ़ कर के अपने बच्चों को शैक्षणिक संस्थानों में भेज रहे हैं। नतीजा ये हुआ है कि रीति रिवाजों में भी बदलाव आ गया, प्रथाओं में भी बदलाव आ गया और जीवन इनका सरल भी हो गया काफ़ी। पहले की तरह इनको बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता और इस प्रकार से ये सब बातें हम लोगों को जाननी है संथाल जनजाति के बारे में।